HELLO AND WELCOME FRIEND, मेरा नाम है जावेद, आप देख रहे हैं Helpfull Rasta यूट्यूब चैनल। दोस्तों, indian railway कल से एक और बहुत ही बड़ा झटका देने वाली है। लोगों को उम्मीद थी कि नॉर्मल ट्रेनें जल्दी स्टार्ट कर दी जाएंगी, स्पेशल ट्रेनों का जो टैग था वो हटा दिया जाएगा, यानी कि ट्रेन नंबर से ज़ीरो हटा दिया जाएगा और नॉर्मल फेयर देना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये तो बहुत दूर की बात है, एक नया झटका railway देने को तैयार हो गई है। इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं, तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आगे बढ़ने से पहले प्यार भरा रिक्वेस्ट, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दूं, भारतीय रेल ने राजस्व बढ़ाने के नए-नए तरीके ढूंढे हैं। कोरोना काल में मेल और एक्सप्रेस ट्रेनों को स्पेशल बनाकर चलाया जा रहा है। ऐसे में स्पेशल ट्रेनों से यात्रा करने वाले को सामान्य से ज़्यादा किराया देना पड़ रहा है। indian railway अब इस दिशा में एक और कदम आगे बढ़ाते हुए पैसेंजर ट्रेनों को भी स्पेशल ट्रेन का दर्जा देकर चलाने का फैसला कर रही है। हालांकि इन ट्रेनों के किराए में रेल अधिकारी कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है। रांची रेल मंडल के तहत 1 अक्टूबर से 14 पैसेंजर ट्रेनों को स्पेशल ट्रेन के तौर पर चलाने का फैसला किया गया है। संभव है कि इन ट्रेनों से यात्रा करने वाले लोगों को अब पहले के मुकाबले ज्यादा किराया देना पड़ेगा। स्पेशल का दर्जा मिलते ही संबंधित ट्रेनों की संख्या के पहले जीरो लगा दिया जाता है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Bokaro steel city Ranchi passenger, Ranchi Bokaro steel city passenger, Hatia Rourkela passenger, Rourkela Hatia passenger, Tatanagar Hatia passenger, Hatia Tatanagar passenger, यहां पर उन ट्रेनों के नाम और लिस्ट देख सकते हैं जिनके आगे जीरो लगने वाला है और स्पेशल शब्द जुड़ने वाला है, यानी कि इनका किराया भी ज्यादा होने वाला है। दोस्तों, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये अपडेट कैसा लगा ये भी बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.